सरकार की योजना के अंतर्गत लोगों को पांच लाख रुपए तक का निःशुल्क उपचार देने का काम आयुष्मान योजना से किया जा रहा है। लगातार लोग इसका लाभ प्राप्त कर रहे हैं। निजी अस्पतालों को प्रवेश द्वार के पास आयुष्मान की जानकारी देने वाली हेल्प डेस्क लगाने के निर्देश दिए गए हैं।
हर किसी को स्वास्थ्य सुविधा के मामले में राहत देने के लिए सरकार काम कर रही है। आयुष्मान योजना इसी का हिस्सा है। सामान्य प्रक्रिया से लोगों के आयुष्मान कार्ड बनाए जा रहे हैं। अब तक चौसठ प्रतिशत लोगों के कार्ड बन चुके हैं।
आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए हम लोग अभियान के तौर पे लगे हुए हैं। फिर भी थोड़ा सा पोर्टल के इशू के कारण काम अभी ढीला स्लो चल रहा है। वर्तमान में हमारे ज़िले में लगभग 64 परसेंट कार्ड बन चुके हैं और हम लोग जितने भी प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, लगभग 15 जो कोरबा में हैं और गवर्नमेंट सभी प्राइवेट गवर्नमेंट सभी हॉस्पिटल्स में भी जो इलाज के लिए लोग जाते हैं, उनका तत्काल आयुष्मान कार्ड बनाया जा रहा है इस समय।
आयुष्मान कार्ड के अंतर्गत इम्पैनल किए गए निजी अस्पतालों को कहा गया है कि वे योजना के बारे में मरीजों को जानकारी देने के लिए जरूरी व्यवस्था करें। नियम के तहत लोगों को योजना का लाभ दिया जाना है। अगर किसी कारण से लोग लाभ नहीं लेना चाहते हैं तो इसकी जानकारी उन्हें देनी होती है।
कि जितने भी लोग इलाज के लिए जाते हैं, उनसे एक फॉर्म भराया जाता है कि अगर वो लोग आयुष्मान कार्ड से इलाज कराना चाहते या नहीं करा रहे हैं तो क्यों नहीं करा रहे हैं, तो ये सब चीज़ों को उसमें हम उनसे सहमति लेते हैं। तो इस तरह से लगभग लगभग जो प्राइवेट में जाता है इलाज कराने, उसका हमको रिटर्न में जानकारी मिल जाती है कि उसका इलाज हो रहा है या नहीं हो रहा है। और अगर ऐसी कोई शिकायत आएगी किसी हॉस्पिटल से कि आयुष्मान से इलाज नहीं किया जा रहा है तो उसके विरुद्ध कड़ी कार्रवाई करेंगे।
आयुष्मान कार्ड होने के बावजूद लोगों से रुपयों की वसूली किए जाने के सवाल पर सीएमएचओ ने बताया कि ऐसा करना इसलिए संभव नहीं है क्योंकि सब कुछ फ्री होना है। उनकी पदस्थापना के बाद ऐसा एक भी केस जानकारी में नहीं आया है।
यहाँ से मैंने एक दिशा निर्देश भी दिया है कि आयुष्मान का, का जो हेल्प डेस्क रहता है वो हॉस्पिटल के एंट्रेंस के पास में ही लगाया जाए और एक फ्लैक्सी उसमें लिखा रहे कि इस आयुष्मान कार्ड से मुफ्त में इलाज किया जाता है। देखिए, अभी मेरे सी एम एच ओ यहाँ ज्वाइन करने के बाद से भी एक भी शिकायत नहीं आई है। मैं खुद भी कई प्राइवेट हॉस्पिटल चेक किया हूँ और मेरी प्राथमिकता है कि लोगों को आयुष्मान कार्ड से पूरा बेनिफिट मिलना चाहिए।
निजी अस्पतालों द्वारा किए जाने वाले उपचार के बाद उन्हें सरकार जो भुगतान करती है उसके लिए पूरा सिस्टम बना हुआ है जो ऑनलाइन है।
बिल भुगतान की बात ही नहीं, क्योंकि बिल को दिया ही नहीं जाता है। जो भी पैसा रहता है कार्ड से वो लोग काट लेते हैं। कार्ड में पैकेज है।
नहीं सर, संबंधित जो अस्पताल को देना होता है, जिसकी एवज में जो इलाज करते हैं उनको भी अस्पताल को देना होता है उसमें से कुछ?
हाँ, वो स्टेट नोडल एजेंसी होती है हमारी। ऑनलाइन इनका सब सिस्टम रहता है। जो भी जिनका ये लोग कार्ड ब्लॉक करते हैं, ऊपर से इनको परमिशन मिलता है ब्लॉक करने के बाद। जब परमिट हो जाता है तो उसका भुगतान हो जाता है।
वर्तमान स्थिति में कोरबा ज़िले के शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों को मिलाकर 35 प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिन्होंने आयुष्मान कार्ड बनवाने में रुचि नहीं ली है। स्वास्थ्य विभाग ने अपील की है कि ऐसे सभी लोग सरकारी योजना का लाभ लेने के मामले में ज़रूर आगे आए। ग्रैंड एसएन न्यूज़ के लिए पवन तिवारी के साथ मनोज यादव की रिपोर्ट।